नमस्कार, मैं ashish rathore आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। 2024 की सबसे बड़ी शादी अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की शादी, पूरे देश की नजर थी। शादी अच्छे से संपन्न हो गया, बड़ी-बड़े सेलिब्रिटी आए और मतलब इतने बड़े-बड़े सेलिब्रिटी आए कि उन तमाम सेलिब्रिटी में से एक सेलिब्रिटी को भी आप अगर पर्सनली बुलाइए तो करोड़ों रुपए खर्च हो जाएंगे, लेकिन वो लोग फ्री में इनविटेशन मिला था और वो गए थे। तो चलिए, बड़ी-बड़ी बातें हुई, बड़े-बड़े लोगों की बड़ी-बड़ी कहानियां होती भी हैं। ऐसे हालात में आज जो बड़ी खबर आ रही है उसको लेकर के बात करेंगे। नरेंद्र मोदी जी, शंकराचार्य जी, तमाम लोग रिसेप्शन में गए हुए थे। अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट को आशीर्वाद भी दिया, तमाम चीजें चल रही है। लेकिन एक तरफ सवाल यह भी उठ रहा है कि rahulgandhi आखिर इतने बड़े खुशनुमा माहौल में क्यों उपस्थित नहीं हुए, rahulgandhi और सोनिया गांधी। हालांकि इनविटेशन गया था, पर्सनली गए थे ये लोग कार्ड देने, लेकिन फिर भी नहीं आए। लेकिन कार्ड अंबानी परिवार के तरफ से गया, फिर भी ये rahulgandhi Sonia Gandhi क्यों नहीं आए? अब सवाल इस पे उत-, बहुत सारे उत्पन्न हो रहा, बहुत सारे लोगों ने बहुत तरह की बातें कही। लालू प्रसाद यादव आए, उद्धव ठाकरे आए, अखिलेश यादव आए, ममता बनर्जी आई, rahulgandhi Sonia Gandhi नहीं दिखे। अब देखिए, इसका जवाब मैं ही आपको अच्छे से दे सकता हूं। इसका जवाब न सोशल मीडिया पे है, न कोई न्यूज चैनल पे यह खबर चलाई जा रही है, लेकिन इसका जवाब मैं दूंगा, अपने अनुभव से दूंगा। इसका जवाब यह है दोस्तों कि ये कांग्रेस पार्टी, rahulgandhi, Mallikarjun खड़गे, सोनिया गांधी, प्रियंका वाड्रा, ये लोग दिन भर बैठ करके अडानी और अंबानी करते हैं, मोदी का नाम जोड़ते हैं अंबानी से। कौन से मुंह से ये जाते उस भव्य समारोह में, उस शादी के खुशनुमा पल में ये तंज कसने वाले लोग कैसे वहां पे सरवाइव करते ये लोग? उसी बीच में कोई मीडिया वाले, पत्रकार वाले पूछ देते कि क्या आप तो दिन भर अडानी अंबानी करते हैं, यहां क्या कर रहे हैं आप? उसी में कोई पार्टी के कोई नेता या फिर कोई वहां पे बड़े लोग, बड़े लोगों की बातें, उसी में किसी ने तंज कस दिया कि क्या rahulgandhi जी दिन भर तो, तो बाहर अंबानी अंबानी करते हैं, मोदी अंबानी करते हैं, और आज यहां क्या कर रहे हैं आप? तो ऐसे हालात में शर्म के मारे हो सकता है कि rahulgandhi नहीं आए हों। चलिए खबर की तरफ चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि जो बड़ी खबर आ रही है दोस्तों, कांग्रेस विधायक है बी नागेंद्र, हालांकि इनको गिरफ्तार तो पहले ही किया गया था और इनकी पहले आपको फोटो दिखा दे रहा हूं। ये है बी नागेंद्र, कांग्रेस के विधायक हैं जिनको गिरफ्तार कर लिया गया है, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की तरफ से गिरफ्तार किया गया है। नब्बे करोड़ रुपए के धांध, उससे ज्यादा कहीं धांधली हुई है इसमें पूरी तरीके से। और 18 जुलाई तक ईडी के हिरासत में इनको भेजा गया है वाल्मीकि निगम घोटाला मामले में। और इस घोटाले में दोस्तों एक निर्दोष इंसान ने आत्महत्या भी कर ली, उसका परिवार था वो सब समझिए उसके ऊपर क्या बीत रही होगी। तो चलिए, ये एक कांग्रेस विधायक की गिरफ्तारी हो गई है, ये बड़ी खबर आई। देखिए बहुत बड़ी और ब्रेकिंग खबर और बहुत खुशखबरी आपको दिखा रहा हूं कि नरेंद्र मोदी जी का 100 मिलियन फॉलोअर्स हो चुका है ट्विटर हैंडल पे। ये बहुत बड़ी और ब्रेकिंग खबर दोस्तों मैंने आपको दिखाया। अब देखिए कांग्रेस पार्टी का अगर फॉलोअर्स, ये कांग्रेस पार्टी क्या करती है, फॉलोअर्स से दिखाती है कि हमारी देखो ये औकात है कि बीजेपी को इतने व्यूज आए हैं, हमें इतने व्यूज आए हैं। आप ऐसे ही किसी को जज करते हैं ना, तो फिर मैं भी क्यों ना जज करूं आपको। जरा देखिए यहां पर कि नरेंद्र मोदी जी का ट्विटर हैंडल पे सौ, 100 मिलियन है, तो फिर 10 मिलियन कांग्रेस पार्टी की है। 10 मिलियन लोगों ने फॉलो किया, यानी एक पार्टी के लिए, कांग्रेस पार्टी के लिए एक इंसान काफी है, नरेंद्र मोदी जी। लेकिन दोस्तों ये सिर्फ मैंने आपको कांग्रेस पार्टी का दिखाया। अब जरा मैं आपको दिखाता हूं rahulgandhi का भी फॉलोअर देख लीजिए, इस पे 26 मिलियन फॉलोअर है। अब ऐसे हालात में rahulgandhi कैसे कह सकते हैं कि मैं पीएम बनूंगा, मैं पीएम हूं? जनता का भरोसा आपके ऊपर नहीं है, ये साफ तौर पे दिख रहा है। अब जरा मैं आपको लेकर के चलता हूं दोस्तों, एक बड़ी खबर ये आई कि आज एक बड़ा, अ, घटना हो गया। और ये घटना क्या हुआ जरा ये मैं दिखा रहा हूं आपको। उस पे rahulgandhi ने भी प्रतिक्रिया की है, इसको लेकर के दिखा रहा हूं। रिपब्लिकन पार्टी के राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार और पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर रविवार को पेंसिल्वेनिया में एक चुनावी रैली के दौरान कान के पास गोली चला दी गई। किस तरीके से ब्लडिंग आ रहा है ये सब आप लोग देख रहे होंगे दोस्तों। और भी कुछ फोटो है जो मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूं, जरा दिखाते हैं आपको। जरा ये देखिए, ये भी फोटो देखिए, जब वो भाषण दे रहे थे तो अचानक एक गोली चलती है और उनके कान पट्टी के पास, कान के पास आकर के लगती है और ब्लडिंग होने लगता है। कुछ लोगों ने इसको पॉलिटिकल एजेंडा बताया, कुछ लोगों ने कहा कि ये पूरी तरीके से पब्लिसिटी स्टंट है, ये है वो है, बहुत तरह की प्रतिक्रियाएं लोगों की आने लगी। इस पर राहुल गांधी का दोस्तों स्टेटमेंट आता है जो मैं आपको दिखा रहा हूं। राहुल गांधी ने क्या कहा जरा देखिए, उस पर फिर आएंगे, फिर अमित मालवीय ने भी स्टेटमेंट जारी किया है। देखिए, राहुल गांधी कहते हैं कि मैं डोनाल्ड ट्रंप की हत्या के प्रयास से बहुत चिंतित हूं, ऐसे कृत्यों की कड़े शब्दों में निंदा की जानी चाहिए, उनके शीघ्र और पूर्ण स्वस्थ होने की कामना करता हूं। राहुल गांधी ने तो यह दिखा दिया कि मैं बहुत दुखी हूं, डोनाल्ड ट्रंप के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए था। लेकिन दोस्तों, इस पर आपको एक बड़ी इंफॉर्मेटिव वीडियो मैं आज बना रहा हूं। ये देखिए, ये देखिए, इंफॉर्मेशन बहुत ही कलेक्ट करके लाना पड़ता है। ये देखिए जरा, अमित मालवीय IT cell के प्रमुख हेड हैं, प्रमुख हैं, तो उन्होंने ये कहा राहुल गांधी की टिप्पणी पे कि ये कपटपूर्ण शब्द है। आगे अमित मालवीय कहते हैं कि तीसरी बार विफल राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ हिंसा को बढ़ावा दिया है और उसे उचित ठहराया है, जिसके कारण वे कई बार चुनाव हार चुके हैं। भारत यह कैसे भूल सकता है कि पंजाब पुलिस ने, जो उस समय कांग्रेस के अधीन थी, जानबूझकर के प्रधानमंत्री की सुरक्षा से समझौता किया था। जब उनके काफिलों को फ्लाईओवर पर फंसा दिया गया था, जान करके फ्लाईओवर पे फंसाया गया था। आप सोच लीजिए, वो लोग बात कर रहे हैं कि ये गलत हुआ, वो गलत हुआ, और हत्या के प्रयास पे ये बहुत चिंतित हैं। तो इनकी क्या मंशा है, ये किसी को बताने की जरूरत है क्या? जब नरेंद्र मोदी जी फ्लाईओवर के ऊपर फंसे थे तो, तो नरेंद्र मोदी जी एयरपोर्ट पे आकर के कहे कि फाइनली जिंदा मैं लौट गया। ये उनको एहसास नहीं था। मतलब समझिए, बगल में पाकिस्तान का गुर्गा लोग कुछ दूरी पे, वहां से ड्रोन उड़ा करके हमला कर सकता था, पुल के नीचे, फ्लाईओवर के नीचे कुछ बम विस्फोटक पदार्थ हो सकते थे। ऐसे हालात में नरेंद्र मोदी जी को बचा करके लाना, वहां की जो सिक्योरिटी उनके साथ थी, उनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था। और ये आज बात कर रहे हैं राहुल गांधी। तो ऐसे हालात में सोशल मीडिया पे बहुत सारे लोगों ने कहा कि ऐसे लोग, ऐसे पप्पू क्यों ऐसे स्टेटमेंट देते हैं, और जब भी स्टेटमेंट देते हैं वो गलत ही क्यों होता है। ऐसे लोगों की तुरंत सस्पेंड करा जाए, सदस्यता रद्द हो, ऐसे लोगों की जरूरत नहीं है। ऐसी ऐसी चीजें लोगों की जहन में आती है, लोग ऐसे सोशल मीडिया पे इस तरह की बातें कहते हैं। हालांकि आप क्या सोचते हैं इन तमाम मुद्दों पे अपने विचार व्यक्त कीजिएगा दोस्तों, और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। Thanks for watching my.